नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel competition preparation पे। I hope आप सारे बहुत अच्छे होंगे, अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे होंगे, साथ ही साथ अच्छे से एंजॉय कर रहे होंगे। फेस्टिव सीजन जो चल रहा है होली, उसको पॉजिटिविटी वहाँ से सीख रहे होंगे और अच्छे से एंजॉय कर रहे होंगे। देखो, सारी चीज़ें ज़रूरी हैं लाइफ में, चाहे वो आपकी पढ़ाई हो, चाहे थोड़ा पॉजिटिव रहना हो या फिर फेस्टिवल्स को एंजॉय करना हो, सारी चीज़ें ज़रूरी हैं। तो सबको पहले तो हैप्पी होली, ठीक है, क्योंकि हो सकता है होली के दिन मैं वीडियो रिकॉर्ड ना कर पाऊँ या करूँगा, बट अभी आपको हैप्पी होली रहेगी। कलरफुल होली खेलें, बढ़िया से खेलें, बस किसी को नुकसान ना पहुँचाएँ कि किसी की आंख में रंग डाल दे रहे हैं, ऐसे नहीं। बाकी कलरफुल रखें होली को और लाइफ भी कलरफुल रहे आगे आपकी, ठीक है। बहुत फेडेड लाइफ भी अच्छी नहीं लगती। 25 प्रश्न algebra के हम ऑलरेडी कर चुके हैं। इस वीडियो में हम सिलेक्शन पोस्ट फेज 10 लेवल के, मतलब जो 10th 12th और ग्रेजुएशन लेवल के, उसके 55 या 60 क्वेश्चंस करने वाले हैं algebra के। जितने प्रश्न हैं मतलब सारे करेंगे। तो चलो पेन कॉपी उठा लो, फटाफट निपटाते हैं। और अपनी नई वाली ये जो सीरीज़ है, इसमें आपको एक चीज़ और पता लगेगा कि इसमें हम लेटेस्ट क्वेश्चंस कर रहे हैं, तो आपको चाहे cgl देने जा रहे हैं, chsl, cpo कुछ भी देने जा रहे हैं, आपके लिए कोई दिक्कत नहीं होने वाली। चलो पहले प्रश्न पे आ जाते हैं। पहला प्रश्न हालांकि नंबर सिस्टम का है, बट फिर भी देख लेते हैं क्या कहा गया। वैल्यू निकालनी है किसकी, find the value of this one such that 6 digit number this one is divisible by 9। अगर कोई संख्या 9 से डिविजिबल है तो उसका सीधी सी बात है, आपको पता है कि सम ऑफ डिजिट्स 9 से कटना चाहिए। सम ऑफ डिजिट्स अगर करेंगे तो 6 2 8 प्लस 2p, यानी 8 प्लस 2p, टोपी नहीं 2p, ये 9 से डिविजिबल होना चाहिए, यानी this must be divisible by 9। तो if you want 8 plus 2p to be divisible by 9, आपको पता है कि p की वैल्यू हाफ तो ले नहीं सकते क्योंकि p must be an integer. तो आपको 8 प्लस 2p की जस्ट वैल्यू लेनी पड़ेगी 18। क्यों? क्योंकि 9 से जस्ट बड़ा कोई संख्या जो 9 से डिविजिबल है वो है 18, यानी 2p is equal to 10, p बराबर 5। अब p बराबर 5 हो गया तो यहाँ पे वैल्यू पुट कर देना है, आपका आंसर आ जाएगा। तो 14 5 70 7 76 हो गया, 70 और 6 76 हो गया, और 76 में जुड़ना कितना है, हमारा p कितना आया है 5, 5 का क्यूब 125, चौको 500, 500 और 76 का वर्गमूल 576 का वर्गमूल 24, आपका उत्तर आ गया। क्लियर। अगले प्रश्न में देखो, बहुत सुंदर सा प्रश्न है, बट वैल्यू पुटिंग से इजीली हो जाएगा क्योंकि सिंगल इक्वेशन में अगर 3 वेरिएबल आ जाए तो वैल्यू फाइंड करना पॉसिबल नहीं होता। अगर नंबर ऑफ वेरिएबल्स यानी चरों की संख्या, चरों मतलब वो जानवर वाला चरना नहीं, ग्रेजिंग नहीं, चर वेरिएबल वाला, अगर number of variables number of equation के बराबर हैं तो आपका सोल्यूशन निकलता है। अगर कम है तो, यानी नंबर ऑफ वेरिएबल्स की संख्या ज़्यादा हो गई नंबर ऑफ इक्वेशन से, तो आपकी डेफिनेट वैल्यू नहीं निकल सकती। क्लियर हो गया। अब यहाँ से वैल्यू पुटिंग इससे पता चला, पुट करना पड़ेगा वैल्यू। अब हमें एक चीज़ पता है कि 3 माइनस 1 2 होता है, 3 माइनस 1 2 होता है, 3 माइनस 1 2 होता है, पता है ना, या 3 माइनस 2 1 कर लो, जो मन करे करो। 3 माइनस 1 हमें पता चल गया 2 होता है। बोलो क्लियर है। अब 3 माइनस 1 अगर 2 होता है, 3 को हम क्या लिख सकते हैं, 27 का क्यूब रूट, यानी 27 के पावर 1/3 लिख सकते हैं, नहीं लिख सकते? आपने कहा बिल्कुल लिख सकते हैं। 1 1 को 1 के पावर 1/3 लिख सकते हैं और 2 को 8 का क्यूब रूट लिख सकते हैं। बोलो लिख सकते हैं नहीं? तो यहाँ से आपकी वैल्यू भी तो आ गई। x अगर तुलना करोगे तो x is equal to 27 आ जाएगा, y is equal to 1 आ जाएगा और z मेरे भाई 8 आ जाएगा। बोलो क्लियर है? अब यहाँ से x minus y minus z यानी 27 में से 9 घटेगा 18 का क्यूब लिखा हुआ है और माइनस 27 गुणे 27 2 गुणे 8 लिखा हुआ है। अब एक चीज़ अगर आप देखो, यहाँ से मैं 9 अलग कर लूँ और यहाँ से 2, तो एक 18 इधर मिल गया, यहाँ पे 3 बचा था और यहाँ से 3 अलग कर लूँ तो 9 और 1 2 और निकाल लूँ तो 18 इधर हो गया। और यहाँ पे आपको पता है यहाँ से 3 निकल चुका है यानी 9 बचा है और यहाँ पे 2 बचा है, 9 दूनी 18 ये भी बचा, यानी ये 18 का क्यूब ये भी लिखा, 18 का क्यूब ये भी लिखा, तो 18 क्यूब माइनस 18 क्यूब कितना हो जाएगा, 0। क्लियर हो गया। अगला प्रश्न देख के आपको डरना नहीं है क्योंकि ये भाई है साथ। x बराबर this one दिया गया तो इसकी वैल्यू निकालनी है। अब आपको पता है इसकी वैल्यू कांस्टेंट निकाल देनी है। अगर मैं 4y को इधर भेज दूं मेरे भाई थोड़ी देर के लिए मैं मान लेता हूं, तो कितना हो जाएगा, x plus 4y is equal to 3 हो जाएगा, नहीं हो जाएगा? हमें क्यूब तक पहुंचना है, क्यूब कर देते हैं तो a plus B का whole cube, a cube plus b cube, ठीक है, प्लस 3ab यानी कि 3 into x into 4y यानी 12xy into a plus b, a plus b कितना है, x plus 4y जिसकी वैल्यू 3 हो जाएगी, ये बराबर कितना हो जाएगा 3 का क्यूब 27। यानी आपने देखा x cube plus 64y cube plus 36xy, यानी जो निकालना था उसकी वैल्यू आ गई 27। बोलो इसमें प्रश्न में कुछ था, बस आपको क्या काम करना था, a cube plus b cube plus 3ab into a plus b जब करते तो a plus B की हमें वैल्यू पता थी, 3 पुट करके आपका आंसर आ जाता। ये दोनों प्रश्नों को साथ साथ करेंगे क्योंकि बुरा न मानो होली है। A plus b plus c बराबर 6x, तो आपको देखो एक बात बताओ मेरे भाई, <clears throat> अगर मैं कहूँ कि 6x को 2x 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 के टुकड़ों में तोड़ दिया, लाइक किसने किया था टुकड़ों में तोड़ना, अंग्रेजों ने, तो a minus 2x लिख लिया, इधर 2x ला के b minus 2x इधर लिख लिया और c minus 2x इधर ले लिया, क्योंकि इधर आता तो 6x ही आता माइनस का, हमने तोड़ लिया, ये बराबर 0 हो गया। अब एक बात बताओ मेरे भाई, इसको अगर मैं थोड़ी देर के लिए कैपिटल ए मानूँ, इसको थोड़ी देर के लिए कैपिटल बी मानूँ, इसको कैपिटल सी मानूँ, तो हमें पता है a plus b plus c बराबर 0। यहाँ से a cube plus b cube plus c cube कितना हो जाएगा, 3abc। आपको फार्मूला पता है ना कि अगर a plus b plus c बराबर 0 हो तो a cube plus b cube plus c cube बराबर 3abc, यानी 3abc minus 3abc आपका उत्तर 0 हो गया। बोलो क्लियर हो गया। इसको देखो, आपको मैंने एक चीज बताया है मेरे भाई कि अगर a plus b plus c बराबर 0 हो तो a plus b plus c बराबर 0 हो तो a cube plus b cube plus c cube बराबर कितना होता है, 3abc। देखो अगर मैं यहाँ पे इसको a assume करूँ, इसको b assume करूँ और इसको c assume करूँ, तो मैं कह सकता हूँ कि 4a minus 5b का होल क्यूब लिखा है प्लस, मतलब अभी ना देखना कैपिटल ए कैपिटल बी फोकस ना करना, मैंने थोड़ी सी गलती लिख दी, 5b minus 3c का होल क्यूब लिखा और माइनस यहाँ पे कॉमन ले लें या माइनस यहाँ से निकाल लें तो ये बचेगा 3c जैसे प्लस 3c minus 4a का होल क्यूब बचेगा। बोलो क्लियर है? हमने यहाँ से माइनस निकाला तो ये -1 का क्यूब आया यानी ये प्लस हो गया। अब देखो a plus b plus c करो तो 4a और -4a cut जाएगा, 5b 5b cut जाएगा, 3c 3c cut जाएगा। यानी अगर इससे माइनस कॉमन ले लें तो हमारा a plus b plus c बराबर कितना आ गया, देखो ये a हो गया, ये b हो गया, ये c, या a dash b dash c dash मान लो इसको। तो अगर a dash plus b dash plus c dash, हमने a dash b plus b dash plus c dash करके देखा, अगर ये जीरो हो गया तो a dash cube plus b dash cube plus c dash cube कितना होगा, 3abc। अब यहाँ पे 3abc की वैल्यू रख दो, यानी 3 times of 4a minus 5b into 5b minus 3c into 3c minus 4a। लेकिन आप ऑप्शन में देखो 3c minus 4a ना होके यहाँ से माइनस बाहर निकाल के 4a minus 3c कर दिया गया, तो आपका उत्तर आ गया। क्यों चालाक बनना है ना, आपका उत्तर आ गया। तो सारे मित्रों से अनुरोध है कि आप गाड़ी स्पीड पकड़ने जा रही है तो आप प्लीज़ अपनी पेटी बांध लें, ठीक है। <laughs> और अनुरोध यही रहेगा कि पेन कॉपी उठा के चलें। X plus 1 by x दिया गया, x cube plus 1 upon x cube निकालना है। आपको पता है x plus 1 by x अगर k हो तो x cube plus 1 upon x cube कितना होता है, k cube minus 3k, यानी 1 माइनस रूट 2 का होल क्यूब और माइनस 3k यानी minus 3 times of 1 minus root 2। बोलो क्लियर है? आपने कहा नहीं भी क्लियर होगा तो क्या हो गया, मैं कहा बहुत कुछ हो जाएगा, थप्पड़ उप्पड़ पड़ जाएंगे, कोई मतलब नहीं, कान के नीचे कान सुन हो जाएगा। ये बहुत आसान सा प्रश्न है। A plus 1 by a बराबर अगर m हो तो a cube plus 1 upon a cube m cube minus 3m होता है। बोलो क्लियर? अब देखो यहाँ से 1 माइनस रूट 2 कॉमन में ले लूँ तो 1 माइनस रूट 2 कॉमन लेने से आप गुस्सा नहीं होंगे, ये बचेगा 1 माइनस रूट 2 का स्क्वायर यानी कि a minus B का स्क्वायर जो कि होता है a square plus b square plus 2ab यानी 1 प्लस 2 माइनस 2 रूट 2। बोलो क्लियर? और यहाँ पे बचेगा माइनस 3। अब आप एक बात बताओ, 3 3 कट जाएगा नहीं कट जाएगा? आपने कहा कट गया, मैंने कहा आपका नहीं कटा, कोई बात नहीं, किसी और का कटा, क्योंकि आप तो पढ़ाई में बिजी थे। माइनस यहाँ गुणा कर लिया, रूट 2 माइनस 1 बचा, 2 रूट 2 से 2 रूट 2 में गुणा करा 4 माइनस 2 रूट 2 इंटू 1 2 रूट 2। आपका उत्तर आ गया नहीं आ गया? My god, toughest question in the history of SSC। X plus 1 by x अगर क्या हो तो x square plus 1 upon x square कितना होता है, ये सबको पता नहीं है, आप बताना कमेंट में। ये भी काफ़ी सुनहरा प्रश्न है। X plus 1 by, मैं फिर से लिख दे रहा हूँ, जो लोग जो भाई मेरे नए हैं उनका मैं मजाक नहीं उड़ाना चाहता कि अगर a plus 1 by a बराबर m दिया गया हो तो कुछ चीज़ें लिख लेना। यहाँ से आप एक चीज़ लिख लेना, a cube plus 1 upon a cube, पहले मैं जूम करके लिख ही लेते हैं कि a plus 1 by a अगर m हो, a plus 1 by a अगर m हो गया थोड़ी देर के लिए, तो यहाँ से बेसिक चीज़ें जो पता होनी चाहिए वो a square plus 1 upon a square कितना हो जाएगा मेरे भाई मेरे मित्र, m square minus 2। बोलो क्लियर है? A cube plus 1 upon a cube कितना हो जाएगा, m cube minus 3m। ठीक है मित्रों, अगर मैं कहूँ a power 5 plus 1 upon a power 5 कितना हो जाएगा, तो आपको पता होना चाहिए a power 5 plus 1 upon a power 5 हमेशा होता है, पहले मैं बेसिक लिख दे रहा हूँ, a square plus 1 upon a square into a cube plus 1 upon a cube minus bracket में a plus 1 by a। तो यहाँ से वैल्यू निकाल सकते हैं। अगर ऐसे a minus 1 by a बराबर m दे दिया जाए तो a square plus 1 upon m square होता है m square plus 2, a cube minus 1 upon a cube होता है m cube plus 3m। और ये वाला कमेंट सेक्शन में करके कमेंट करके बताना। बोलो क्लियर है? तो ये प्रश्न देखते ही आपके दिमाग में क्या है, 4 का क्यूब माइनस 3 गुणे 4, 64 माइनस 12 कितना होगा। जब हड़प्पा सभ्यता चलती थी, यानी मैं जब तैयारी करता था तब ऐसे प्रश्न आया करते थे और अब आना बंद हो गए। देखो x वाले टर्म पहले यहाँ पे x² दिख रहा है, यहाँ पे 8x। अब वही मैं कहता हूँ ना, पढ़ने वाले बच्चे मामा के घर नहीं जाया करते, उनको पापा क्या काम करते हैं, थप्पड़ मार के इधर ले आते हैं। तो पापा आप बन जाओ, यानी x² minus 8x। आपको आगे शादी नहीं हुई, मैंने कहा कोई बात नहीं, इस प्रश्न के लिए x² minus 8x, यहाँ पे y² minus 2y और यहाँ पे z² minus 6z, ये ले आए। आपने कहा बिल्कुल ले आए भैया, बोलो क्लियर है। अब आपने एक चीज़ कहा, आपने कहा ये x minus 4 का होल स्क्वायर बन सकता था अगर यहाँ पे 16 होता, क्योंकि x square plus 4 square minus 2 into x into 4, ये कितना बन जाता, x minus 4 का होल स्क्वायर अगर होता, if it were या if it were, ठीक है। यहाँ पे y minus 1 का होल स्क्वायर बन जाता अगर यहाँ पे 1 होता। हमने कहा अच्छा, तो ये y minus 1 का होल स्क्वायर बन जाता, कोई बात नहीं। ये z minus 3 का होल स्क्वायर बन जाता अगर यहाँ पे 9 होता। मैंने कहा अच्छा कोई बात नहीं। मैंने कहा एक बात बताओ मेरे वीर कि अगर 26 था, 16 यहाँ ले लिया, 1 यहाँ ले लिया, 9 यहाँ ले लिया, कोई दिक्कत? आपने कहा नहीं, 16 9 25 1 26, 26 को ही तो हमने तोड़ दिया। तो यानी कि ये लिखा है x minus 4 का होल स्क्वायर, ये y minus 1 का होल स्क्वायर प्लस z minus 3 का होल स्क्वायर बराबर 0। और अगर यानी if sum of two or more than two squares, if sum of squares of two or more than two natural numbers is 0, then numbers will be 0 in itself। यानी कि अगर दो या दो से अधिक प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का योग 0 है तो वह संख्या अलग अलग 0 के बराबर होंगे। यानी x minus 4 बराबर 0 तो x बराबर 4 यहाँ से मिल गया, y minus 1 बराबर 0, y बराबर 1 मिल गया, z minus 3 बराबर 0, z बराबर 3 मिल गया। आपको निकालना था x plus y plus z, 4 3 7 1 8 आपका उत्तर। मार्क करो, आगे बढ़ो। सोते रहें, ठीक है, क्योंकि वीडियो चल रही है, सोने का तो दिमाग में आ ही रहा होगा कि सो जाते हैं। लेकिन अगर मैं रात के 1:30 कसम लगे 1:30 पे रात में वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। A plus B बराबर 3/4, ए बी बराबर 1/8, तो इसकी वैल्यू निकालनी है। अब ये वैल्यू निकालने में आप थक क्यों रहे हो, क्यों थक रहे हो भैया? देखो ए पावर 4 और बी ए क्यूब में ए क्यूब कॉमन ले लो, ए प्लस बी, बोलो क्लियर है।
इसमें बी क्यूब कॉमन ले लो, ए प्लस बी ब्रेकेट पूरे में कॉमन ले लो, कोई दिक्कत नहीं, a plus b a cube plus b cube, बोलो क्लियर है। अब देखो आपने क्या निकालना है, आपको पता है ए प्लस बी, आपको पता है ए बी। अब अगर ए प्लस बी पता है तो यहाँ पे वैल्यू पुट कर दो, यानी 3/4 into a cube plus b cube क्या होता है। अगर आपको ए प्लस बी पता हो तो a cube plus b cube को हम लिख सकते हैं a plus b into a plus b का होल स्क्वायर माइनस 3ab। ये फॉर्मूला कब यूज करते हैं, जब ए प्लस बी पता हो और ए बी पता हो। वैल्यू पुट करते चले जाओ, 3/4 into 3/4 into 3/4 का होल स्क्वायर 9/16 माइनस 3ab यानी 3/8, 3/8 को 6/16 लिख लेना। तो ये 3/16 लिखा हुआ, ये 3/4 गुणे 3/4 गुणे 3/16, तो ये कितना हो गया 3 3 9 3 27 और बटे 16 गुणे 16, 16 ये 16 256 आपका उत्तर हो गया। चलो बता दो, देख के घबराना नहीं है मित्रों, क्योंकि m square plus 3m plus 3 पूछा गया है, प्लस 1 बटे this one this one दिया गया, कोई दिक्कत नहीं। आप लिखो m square plus 3m plus 4, ठीक है। अगर प्रश्न सही होगा तो उत्तर हम सही निकालेंगे, ये हमारी अभिलाषा है। ये हो गया m square plus 2m plus 1, m square plus 2m plus 1। इसको भी तो तोड़ सकते हैं m square plus 2m plus 1 में, यानी m square plus 2m plus 1 और यहाँ पे बचेगा m plus 3, और इससे डिवाइड कर दो m square plus 2m plus 1 और इसमें भी m square plus 2m plus 1, यही तो लिखा हुआ है। हमने ऊपर अंश को लिख लिया m square plus 2m plus 1 plus m plus 3 divided by this one, अंश में दो पद है, हर को लेकर अलग हो गया, ये तो एक हो गया, प्लस m plus 3 but m square plus 2m plus 1 क्या है, m plus 1 का होल स्क्वायर यानी कि 87 1 88 का होल स्क्वायर। यार ये प्रश्न क्या है भाई साहब, ये 88 का होल स्क्वायर, प्रश्न में कुछ तो गड़बड़ है, क्योंकि प्रश्न ऐसा तो बनेगा नहीं। अगर m square plus 3m plus 1 plus 1 लिखा होता तो इसका आंसर यही आएगा, m square plus 2m plus 1 में तोड़ा, m plus 3 इधर लिखा हुआ, m plus 3 मतलब 90 बटे 88 का स्क्वायर, ये आपका आंसर हो जाएगा। हालांकि इस प्रश्न में क्या गलती है वो मैं बताता हूँ आपको। अब इस प्रश्न में क्या गलती है वो देख लेते हैं, मतलब जो हमारा प्रश्न ऐसा टाइप है उसका आंसर ये होगा। अब देखो अगर इसका सही प्रश्न की बात करें तो सही प्रश्न बनना चाहिए m square into m square plus 3m plus 3 के इंटू एम और प्लस 1 डिवाइडेड बाई एम, मैं कहता हूँ ना एम नहीं, m into m plus 2 plus 1। थोड़ा प्रोनाउंसिएशन पे ना फोकस करके मेरी बातों पे फोकस करना। आप देखो अगर इसको खोलोगे तो m cube plus 3m square plus 3m plus 1 जो कि क्या बनेगा m cube plus 1 cube, यहाँ पे 1 क्यूब लिख लो, m cube plus 1 cube plus 3m into m plus 1 यानी m plus 1 का होल क्यूब बनेगा। बोलो बनेगा नहीं बनेगा। और नीचे m square plus 2m plus 1 यानी m plus 1 का होल स्क्वायर।
इससे इसकी पावर कट गई, यानी m plus 1 88 आपका आंसर। तो ये प्रश्न सही होता तो आसान से आंसर निकल आता। देख रहे हो कितनी जिम्मेदारी आपके सिलेक्शन की जिम्मेदारी, क्लास की, ऑफिस की, ऑफिसर बनने की, ऑफिसर ना बनने की। X cube minus y cube दिया गया है, x minus Y दिया गया है, x y, x cube minus y cube का फॉर्मूला अगर x minus y into x minus y और एक्स वाई के टर्म्स में लिखना हो तो होता है x minus Y, लिख लेना कहीं पर, दिमाग बार बार नहीं काम करता मेरा भी बताने का, ठीक है। तो x minus y into x minus y का होल स्क्वायर प्लस 3xy, ध्यान से लिख लेना। अब देखो यहाँ पे वैल्यू पुट कर दो तो ये आपका कितना हो गया, ये बराबर 40 दिया गया है, x minus Y हमें 4 पता है तो ये 10 हो गया, x minus Y का होल स्क्वायर 16 प्लस 3xy बराबर 10, यानी कि 3xy बराबर माइनस 6, xy बराबर माइनस 2। क्लियर। अगर कहीं पे a plus B का whole cube minus a minus b का होल क्यूब लिखा है तो मैं फॉर्मूला लिख दे रहा हूँ, इसको दिमाग में बिठाने के बाद कॉपी में भी नोट कर लेना। a plus B का whole cube minus a minus b का होल क्यूब क्या होता है, ये क्या होता है उस पर बाद में फोकस करेंगे, पहले लिख लो 2b cube plus 6a square b। ध्यान से यहाँ पे आप 2b 3b जो भी कॉमन आएगा वो बाद में, पहले आप ये लिख लेना a plus B का whole cube minus a minus b का होल क्यूब बराबर क्या होता है 2b cube plus 6a square b। और अगर यहाँ पे प्लस होता है तो क्या होता है 2a cube plus 6ab square, दोनों लिख लेना। A plus B का whole cube plus a minus b का होल क्यूब क्या होता है वो भी लिख लेना। अब देखो यहाँ पे a plus B का whole cube minus a minus b का होल क्यूब, तो this means कि आपका क्या बन जाएगा a plus B का whole cube minus a minus b का होल क्यूब 2b cube, यहाँ पे 2b cube यानी कि 2 इंटू बी क्यूब यानी 3y का whole cube plus 6a square b यानी 6 इंटू 2x का square 4x square into b 3y। अब इसमें 3y common ले लो मेरे भाई बिना सोचे हुए, यानी 3y common ले लिया हमने, बचा कितना 3y का होल स्क्वायर यानी 9y square into 2 18y square plus 3y common आ गया है 24x square बचा। बोलो क्लियर है? ठीक है। अब यहाँ पे अगर तुलना कर दो, तुलनात्मक अध्ययन कर दो तो 3y से तो 3y दिख रहा है, x square का कोफिशिएंट यहाँ पे है, यहाँ पे 24, तो a is equal to 24 हो गया। यहाँ y square का कोफिशिएंट 18 है, यहाँ पे b, तो b बराबर 18 हो जाएगा। आपको निकालना था a minus B, कितना आसान बना 6। तो आपको एग्जाम में ये सब नहीं लिखना, सीधे ये भी नहीं लिखना, आपको सीधे ये लिखना है और आपका आंसर 1-2 सेकंड में आ जाएगा, ज़्यादा चालबाज ना बने। कसम खुदा की ये प्रश्न आया हुआ है भाई, मैं झूठ नहीं बोल रहा, अलग एग्जाम में आया हुआ है। a plus B बराबर 2, a b बराबर 4, तो आपको वैल्यू बतानी है a power 4 plus b power 4। अब देखो इस ऐसे प्रश्न देखिए अभी हमने किया है, a power 4 और बी ए क्यूब में कॉमन ले लेंगे, यानी आपका बचेगा यहाँ से ए क्यूब कॉमन आ जाएगा, ए प्लस बी बचेगा, यहाँ पे बी क्यूब कॉमन आ जाएगा, ए प्लस बी, यानी आपका बचेगा a plus b into a cube plus b cube अब कितना आसान प्रश्न बन गया, जैसे आपको ये समझ आया। आपने कहा ये देखते ही मुझे थर थर कांपने लगा। A plus B की वैल्यू 2 है, into a cube plus b cube को हम क्या लिखते हैं, a plus b into a plus b का होल स्क्वायर यानी कि 4 माइनस 3ab यानी कि 12, ये आपका आंसर बनेगा, यानी 4 इंटू -8 -32 आपका उत्तर हो जाएगा। क्लियर हो गया। आपको एक चीज़ पता होगा कि a cube minus b cube minus 3ab into a minus b क्या होता है। ये करने से पहले मैं मर क्यों नहीं गया, ये नहीं, a cube minus b cube खोलो तो ये हो गया x cube minus 8y cube minus 3ab into a minus b यानी कि minus 6xy into x minus 2y, ये हो गया, इसको खोल, और minus 6y into x minus 2y इधर भी लिखा है तो ये टोटल हो जाएगा माइनस 12x। अब इसी को खोल देना है, यानी x cube minus 8y cube minus 12xy into x यानी कि 12x square Y और प्लस 12 दूना 24xy square. बस आपका आंसर हो गया। इसमें क्या दिमाग लगाना था। जब ऐसा प्रश्न आए, मित्र, दोस्त, सखा, प्रभु, सरकार, जो भी हो, वो देखो ये प्रश्न को देखो, और मैं गिड़गिड़ा रहा हूँ कि भैया प्रीवियस ईयर करते रहो तो कर लिया करो प्रभु जी। देखो यहाँ पे आपको एलसीएम लेना है हर का, तो यहाँ पे ABC हो जाएगा, यानी ऊपर बनेगा a cube plus b cube plus c cube upon 3ab, केवल ABC। हमें पता है a plus b plus c 3 है, a b plus b c plus c है, ABC बराबर इतना। तो आपको a cube plus b cube plus c cube कितना होता है, 3ABC, यानी कि पहले फॉर्मूला समझना, a cube plus b cube plus c cube बराबर होता है 3ABC। पहले लिख लो -72 plus a plus b plus c यानी 3 into a plus b plus c का होल स्क्वायर यानी कि 9 minus 3 times of a b plus b c plus c है। मैं लिख दे रहा हूँ नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। A cube plus b cube plus c cube minus 3ABC का फॉर्मूला आपको पता है, तो अगर केवल a cube plus b cube plus c cube पूछा जाए तो 3ABC plus a plus b plus c, आपने कहा into a plus b plus c का होल स्क्वायर, आपने कहा ये कौन सा फॉर्मूला बता रहे भाई, minus 3 times of a b plus b c plus c, लिख लेना त्रिपाठी इस फॉर्मूला, या जो भी मन करे लिख लेना, और बटे में ABC लिखा हुआ है। अब वैल्यू ही तो पुट करनी है मालिक, तो पुट कर दो 3ABC यानी कि माइनस का 72 plus a plus b plus c यानी कि 3 इंटू 3 का square 9 minus 3 times of a b plus यानी कि प्लस का 30, और बटे में ABC कितना हो गया मेरे मालिक, ABC की वैल्यू -24 दी गई, यानी ये कितना हो गया 39, 39 यहाँ कितना हो जाएगा 117, 117 में से 72 घटेगा कितना बचेगा 45, 45 में -24 से डिवाइड होगा यानी -45 बटे 24, अगर मुझ पे भरोसा है तो 3 से 8 2 -15 बटे 8 आंसर। सिंप्लीफाइड फॉर्म पूछा गया है फॉलोइंग एक्सप्रेशन का। मैंने क्या बताया था, a cube a minus b का होल क्यूब a plus b का होल क्यूब जोड़ते हैं तो क्या बचता है 2 times of a cube plus plus बचता है माइनस, आप कहेंगे प्लस बचेगा क्या, 2a minus B का cube plus a plus B का क्यूब जोड़ते हैं तो क्या बचता है, 2 times of a cube plus 3ab square। तो यहाँ पे पुट कर दो तो 2 टाइम्स ऑफ ए क्यूब यानी एक्स क्यूब, या ए कॉमन ले लो तो ए कॉमन आ जाएगा 2a into a square plus 3b square, यही तो बचेगा। आपने कहा बिल्कुल, बस आप उसी में रख दो, यानी कि 2a put कर दो, 2a यानी कि 2x into a square x square plus 3b square यानी 3 अपॉन वाई स्क्वायर। बोलो क्लियर है? ये आपका उत्तर। ये प्रश्न अगला करोगे आप या मैं करवाऊँ? आपने कहा भैया करना तो कुछ नहीं है, हमने हमें तो कॉपी किताब उठा के बस बैठ गए हैं आपके भरोसे। चलो कोई बात नहीं आका, अगर एलसीएम बराबर मतलब एलसीएम लोगे हर का तो ये बनेगा ऊपर a square plus b square plus c square, नीचे बच जाएगा ABC। बोलो क्लियर है? अब अगर आपको a plus b plus c पता है तो a square plus b square plus c square निकल आएगा। क्या होता है a plus b plus c का होल स्क्वायर, यानी कि 1 minus 2 times of a b plus b c plus c यानी कि प्लस 16 और बटे ABC। अब ये निकालना मुश्किल है, ABC कैसे निकलेगा। देखो a cube plus b cube plus c cube बराबर कितना होता है 3ABC, यानी ये माइनस 11 बराबर हो जाएगा 3ABC in plus sorry 3ABC plus a plus b plus c into a plus b plus c का whole square minus 3 times of a b plus b c plus c यानी कि 24, यानी कितना हो गया 25। ये प्लस 25 माइनस 11 अगर इधर आएगा तो ये माइनस 25 बनेगा, यानी 3ABC बराबर माइनस 36 यानी ABC बराबर माइनस 12, तो इसकी वैल्यू रख दी माइनस 12, तो आपका उत्तर हो गया 17/12, माइनस ऊपर चला गया माइनस 17/12। क्लियर हो गया? कुछ लोग बीच बीच में कंफ्यूज ना हो इसके लिए लिख लो कि a cube plus b cube plus c cube plus 3a minus कर लो, माइनस 3ABC के कुछ फॉर्मूले होते हैं जो कि लिख लो। एक होता है सबसे बेसिक वाला a plus b plus c into a square plus b square plus c square minus a b minus b c minus c a। बोलो क्लियर? दूसरा होता है a plus b plus c by 2 bracket में a minus B का square plus b minus c का स्क्वायर और प्लस सी माइनस ए का स्क्वायर। तीसरा का वाला क्या होता है वो लिखना, a plus b plus c bracket में a plus b plus c का whole square minus 3 times of a b plus b c plus c a। कौन कब यूज होता है ये देख के पता चल गया होगा। अगर हमें a plus b plus c और a b b c c a दे दिया जाए तो ये यूज करेंगे। अगर a square plus b square plus c मतलब a plus b plus c और a b b c c a दे दिया जाए तो ये वाला यूज करेंगे। अगर ए बी और सी क्लोज हैं और ये वैल्यू आपसे पूछ ली जाए तो आप कैसे निकालेंगे, ए माइनस बी का स्क्वायर बी माइनस सी का स्क्वायर सी माइनस ए। इस फॉर्मूले का कब यूज करना है ये लिख लेना भैया, और वीडियो को लाइक करना ना भूलें, ठीक है। अगले प्रश्न पर आते हैं। चलो गुरु बताओ फटाफट। 4x square मैंने अभी थोड़ी देर पहले प्रश्न करवाया है, अब मैं इस बार ज़्यादा दिमाग नहीं लगाऊंगा। हमें पता है 41 दिया गया है तो कुछ तो बन रहा होगा गुरु। देखो 4x square minus 8x यानी कि ये 2x minus 2 का होल स्क्वायर बनेगा, y square minus 2y यानी y minus 1 का होल स्क्वायर बनेगा। 4 यहाँ आ चुका है, 5 1 यहाँ आ चुका है, 5 41 है यानी 36, यानी 6 कुछ बनेगा, यानी कि माइनस 6। अब देखो ये z minus 6 का होल स्क्वायर अगर मैं करूँ तो यहाँ पे देखो z minus 6 का होल स्क्वायर, ये z square minus 12z और प्लस का 36, ये बराबर 0 हो गया। अगर ये बराबर 0 हो गया तो यहाँ से हमारी कुछ संख्याएं 2x बराबर 2 मिल गया, y बराबर 1 मिल गया, यहाँ पे रख दो, और z बराबर 6 मिल गया, तो 2 प्लस 1 माइनस 6 यानी कि माइनस 3 उत्तर हो गया। देखो ऐसे प्रश्न जब आए तो भी आपको घबराना नहीं होता, क्योंकि x plus Y, x बटे y plus Y बटे x बराबर अगर 1 दे दिया जाए तो यहाँ से आप एक चीज़ याद रखना कि यहाँ से होता है x square plus y square minus x y बराबर 0। इससे हम कह सकते हैं अगर x plus Y से इसमें गुणा कर दें तो x plus y into x square plus y square minus x y या x square minus x y plus y square करें, ये बराबर 0। और ये लिखा है x cube plus y cube, यानी x cube plus y cube बराबर यहाँ से 0, या हम कह सकते हैं एक्स क्यूब बराबर माइनस वाई क्यूब। ये आपका ये देने का मतलब होता है, एग्जामिनर अगर ये दे रहा है तो आपको इनडायरेक्टली वो देना चाह रहा है कि एक्स क्यूब बराबर माइनस वाई का क्यूब, ये आपसे सीधे दे रहा है, ठीक है। अब एक्स क्यूब बराबर माइनस वाई का क्यूब, तो यहाँ से x power 6 y power 6 बराबर हो जाएगा, यानी कि ये एक्स पावर मतलब x cube, oh sorry x power 6 और प्लस वाई क्यूब का स्क्वायर, यानी ये भी एक्स पावर 6 यानी 2x power 6 हो गया, और plus 2x cube into y cube, तो हम लिख रहे हैं 2x cube into y cube की वैल्यू माइनस वाई क्यूब, यानी कि गुणे में माइनस वाई क्यूब, तो सॉरी वाई क्यूब की वैल्यू माइनस में एक्स क्यूब, यानी कि माइनस में एक्स क्यूब, वाई को माइनस एक्स लिखो या एक्स को माइनस वाई लिखो, तो ये लिखा 2x power 6 और ये माइनस 2x power 6, यानी कट के 0 हो गया। बोलो क्लियर है? इस प्रश्न में क्या था भैया बताओ? अगर x power 4 plus 1 upon x power 4 पता है तो यहाँ से x square plus 1 upon x square कितना हो जाएगा? आपको पता है अंडर रूट में अगर x power 4 plus 1 upon x power 4 m हो तो अगर उसका आधी घात हो जाए तो ये अंडर रूट में m plus 2 हो जाएगा, यानी कि 36, 36 का वर्गमूल प्लस माइनस दोनों होगा। लेकिन आपको पता है x is greater than 0, if x is greater than 0 then x plus 1 by x can only hold positive value, यानी कि ये x square plus 1 upon x square की वैल्यू 6 हो गई, और अगर x square plus 1 upon x square 6 हो गया तो x plus 1 by x बराबर कितना हो जाएगा, अंडर रूट में 6 प्लस 2 यानी अंडर रूट में 8। फिर से कहा गया है कि there are two possible values plus 2 root 2 minus 2 root 2, but x plus 1 by x will hold only positive value because of x is greater than 0। तो x is greater than 0 hence the value of x will be 2 root 2। पता नहीं कौन सा एक इंडिका चला, एक रील मैंने देखी आज, मज़ा आ गया भाई रील देख के, और उसके बाद मोटिवेट होकर मैं वीडियो रिकॉर्ड करने लगा। <laughs> देखो सॉरी फन करने की कोशिश कर रहा था, फनी बनने की कोशिश कर रहा था। यहाँ पे देखो हर बराबर कर लो तो ये 2x plus 1 by 2 का होल स्क्वायर लिखा हुआ है, होल क्यूब लिखा हुआ है, ठीक है। ये लिखा है 9x plus 2 by 3 का होल क्यूब।
और ये लिखा है 6x minus 1/6 का होल क्यूब। अगर मैं देखूं यहाँ से मैं निकालता हूँ क्या, यहाँ से मैं निकालता हूँ 6 और इसको 6 को यहाँ पहुँचा देता हूँ। यहाँ से जो 2 बचा था उसको मैंने इसके नीचे लिख दिया और मैंने उठाया एक 3 जो यहाँ गुणा मारा और यहाँ पे बट्टे में 3 कर दिया। अब आपने कहा इससे क्या हुआ, मैंने कहा ये लिखा है a cube plus b cube plus c cube बराबर 3 into a into b into c. If a cube plus b cube plus c cube बराबर 3, देखो इसको ए एज्यूम करो, इसको बी एज्यूम करो, इसको सी एज्यूम करो, बेटा आंखें खोलो, तो लिखा a cube plus b cube plus c cube बराबर 3 टाइम्स ऑफ ए, ए कहाँ है यहाँ, सॉरी बी, बी कहाँ है भैया यहाँ, और सी कहाँ है। तो अगर a cube plus b cube plus c cube बराबर 3 ABC तो a plus b plus c बराबर 0। तो यहाँ से 0 कर दो भैया, इन सबको जोड़ के, जोड़ घटा के 0 जब करेंगे तो ये आ जाएगा, हर बराबर कर लो, यानी कि हो गया 2x plus, सबका हर एलसीएम ले लो 6, थोड़ा यहाँ मिटा दें 6, यहाँ पे कितना आएगा 3 से गुणा होगा 6x plus 3, 2 से गुणा कर दो 18x plus 4, 1 से गुणा कर दो 6x minus 1, ये बराबर 0। तो यहाँ से 6 18 24 6 30x, ये 3 4 7 माइनस 1 6 बराबर 0, तो 30x बराबर माइनस 6, x बराबर माइनस 1/5। X root x minus 1 upon root x is equal to 7। अब देखो यहाँ से हमें मिल जाएगा x plus 1 by x कितना होगा, स्क्वायर कर दो तो रूट 7 का स्क्वायर 7 प्लस 2 9। अब x plus 1 by x अगर 9 हो तो x cube plus 1 upon x cube कितना हो जाएगा 9 क्यूब माइनस 3 गुणे 9। प्रश्न आए तो आपको घबराना नहीं होता, आपको दिया गया 2x square plus 5x minus 1 बराबर 0, तो आपको निकालना है x cube minus 1 upon 8 x cube. अब देखो अगर यहाँ से मैं कहूँ कि यहाँ से पहले x plus something निकालो फिर x minus 1 by x, तो थोड़ा हो जाएगा लेंदी। मैंने कहा एक काम कर सकते हो आप, आपने कहा क्या करूँ मालिक, मैंने कहा देखो यहाँ पे जो निकालना है x cube minus 1 upon 8 x cube, दोनों का रूट ले लो, तो ये वो क्यूब रूट ले लो, तो ये x बचेगा, ये 1 अपॉन 2x बचेगा। अब यहाँ से सॉल्व करोगे तो इसकी वैल्यू पहले निकालते हैं, ये हो गया 2x square minus 1 upon 2x, बोलो क्लियर है। अब 2x square minus 1 की वैल्यू कितनी है, माइनस 5x, बोलो है कि नहीं है, ये माइनस 5x है कि नहीं, तो माइनस 5x और बटे 2x यानी माइनस 5 बटे 2 हो गया। अब देखो माइनस 5 बटे 2 ये हो गया। अब यहाँ से x cube minus 1 upon 8 x cube की वैल्यू क्या होगी, देखो अगर मैं x minus 1 by 2x को इतना कहूँ तो क्यूब अगर मैं दोनों पक्षों का कर दूँ तो दोनों पक्षों का क्यूब करने के बाद मिलेगा हमें x cube minus 1 upon 8 x cube, ठीक है। और <laughs> या ये क्यों कर रहा हूँ, अगर मैं कहूँ कि x minus 1 by 2x बराबर इतना है तो x cube minus 1 upon 8 x cube कितना होगा, तो आप कहेंगे इसका क्यूब यानी माइनस 5 बटे 2 का क्यूब ठीक है, और प्लस 3ab यानी 3 into x into 1/2 x यानी कि 3/2 into x minus 1/2 x यानी कि -5/2। सीधे फॉर्मूला लगा दिया तो -5/2 का समझ में आया कि मैंने कहा x। अच्छा एक बात बताओ, a minus 1 upon a बराबर k हो तो a cube minus 1 upon a cube की वैल्यू क्या होती है, k cube plus 3k। या मैं ऐसे कहूँ कि x minus Y का होल क्यूब हमेशा होता है x cube plus y cube होता है प्लस नहीं। अगर मैं कहूँ कि x, sorry ऐसे समझो, हमारे पास है x cube minus y cube, इसकी वैल्यू होती है x minus Y का whole cube minus minus x cube minus y cube क्या होता है, x minus Y का होल क्यूब माइनस उधर था तो इधर आके प्लस हो जाएगा, यानी x minus Y का whole cube plus 3xy into x minus y, simple सी बात। तो हमने वही वैल्यू रखी, ये आ गया, यानी हम -125/8 लिखा हुआ है और -15/4 यानी -30/8 लिखा हुआ है, जोड़ दोगे यानी कि -155/8। क्लियर। एक कॉन्सेप्ट पढ़ो 100 जगह लगाओ। क्या है कॉन्सेप्ट कि अगर तीन प्राकृतिक संख्याओं के क्यूब का योग 0 के बराबर है, या यहाँ पे दिया गया है, अगर मैं 27 इंटू 2x plus 5 के होल क्यूब को लिख लूँ 3 इंटू 2x plus 5 और इसका होल क्यूब, ठीक है, इसका होल क्यूब, तो ये लिखा a cube plus b cube plus c cube बराबर 3abc, क्योंकि 3 इसका यहाँ और 3 यहाँ चला जाएगा, यानी 3abc। तो a cube plus b cube plus c cube बराबर 3abc हो तो यहाँ से हमारा a plus b plus c बराबर 0 होता है। बोलो क्लियर है। A plus b plus c बराबर 0 यानी 7x minus 3 plus x plus 2 और plus 3 times of 2x plus 5 यानी कि 6x plus 15 ये बराबर 0 है। ये 7 8 और 6 14, 14x बराबर -14 यानी x बराबर -1, x बराबर -1 है। बस वैल्यू पुट कर दो तो यहाँ से 9x plus 13 यानी कि -9 प्लस 13 4 और -5 प्लस 7 2, तो 4:2 की वैल्यू 2:1 हो जाएगी। अगला प्रश्न देख लो, x plus 1 by x बराबर 4 दिया गया। अब देखो x power, ऐसे प्रश्नों में क्या करना होता है जहाँ पे घात का डिफरेंस 2, तो x से डिवाइड कर दिया करो। x से इसमें डिवाइड करोगे तो x cube मिलेगा, इसमें डिवाइड करोगे 1 अपॉन एक्स क्यूब मिलेगा, नीचे वाले में डिवाइड करोगे तो x मिलेगा, यहाँ पे 8 मिलेगा, यहाँ पे 1 बाई एक्स मिलेगा। अब आपको पता है x plus 1 by x, अगर x plus 1 by x 4 है तो x cube plus 1 upon x cube कितना हो जाएगा, 4 का क्यूब माइनस 3 इंटू 4 यानी 52 बटे में x plus 1 by x 4 और 8 12, 4 से कटेंगे 3, 4 से कटेगा 13 यानी 13/3 आपका उत्तर हो जाएगा। X minus Y बराबर 4 एक्स क्यूब माइनस, अब देखो x cube minus y cube का फॉर्मूला x minus Y के पक्ष में क्या होता है, अगर x cube minus y cube पूछा जाते होता है x minus Y bracket में x minus Y का होल स्क्वायर और प्लस 3xy। बोलो क्लियर है, ये बराबर है 316। x minus Y 4, 4 से कटेगा 79, x minus Y का होल स्क्वायर यानी 16 प्लस 3xy बराबर 79, तो 16 इधर जाएगा, ये बचेगा 63। ये 3xy बराबर 63 तो xy बराबर 21, एक्स वाई बराबर 21 तो एक्स बराबर 7 वाई बराबर, बस सिंपल सी बात है। अरे <laughs> एक्स वाई बराबर 21 तो एक्स बराबर 7 वाई बराबर 3, क्योंकि 7 माइनस है। अब यहाँ से 7 रख लो, यहाँ से भी कर सकते थे, मैंने एक्स वाई निकाल के इस वजह से करा। तो यहाँ से आपका कितना हो गया एक्स वाई बराबर 21 यानी एक्स बराबर 7 49 और माइनस 3 3 9 49 माइनस 9 40। लो भैया a plus b plus c बराबर 8, a b plus b c plus, तो इसकी वैल्यू निकालनी है। देखो आपको मैंने फॉर्मूला जो बताया था लगा दो, a cube plus b cube plus c cube minus 3 a b c क्या होता है, a plus b plus c into a plus b plus c का whole square minus 3 times of a b plus b c plus c a बटे में 4, 4 दूनी 8, यहाँ पे बचेगा 31 दूना 62 आपका उत्तर। अगर फॉर्मूला याद है तो जिंदा हो तुम, ठीक है। A plus b plus c दिया गया, a b plus b c, तो इसकी वैल्यू पूछी गई, आपने अभी निकाला, निकाल सकते हो। अब ये 10th level का प्रश्न यहाँ पे 30 प्रश्न के बाद खत्म होता है, बट फिर भी एक बार ये देख लेते हैं। A plus b plus c दिया गया, ये दिया गया, ये दिया गया, 5 है। आपको पता है a cube plus b cube plus c cube यानी 55 माइनस 3 a b c minus 3 a b c बराबर क्या होता है, a plus b plus c यानी कि 1 into a plus b plus c का होल स्क्वायर यानी कि 1 minus 3 times of a b plus b c plus c यानी माइनस 3 इंटू माइनस 10 यानी कि प्लस का 30। ये कितना हो गया 31, 31 55 में से कटेगा 24, 3 a b c बराबर 24, ए बी सी बराबर 8, ए बी सी बराबर 8, ए बी सी बराबर 8 तो 5 ए बी सी बराबर 40। तो बोलो समझ आ रहा है ना? अब समझ में आ रहा है तो अब हम आते हैं 10+2 और ग्रेजुएशन लेवल के प्रश्नों पे। आराम से ध्यान से देखना, प्रश्नों की बूंदियां उड़ा देंगे हम। X minus y plus z बराबर 0। अब देखो x minus y plus z बराबर जब 0 दे दिया गया तो हम यहाँ से क्या कह सकते हैं, क्या कहते हैं वो तो बाद में छोड़ो, हम कह सकते हैं यहाँ से कि x plus Z बराबर y। बोलो कह सकते हैं x plus z बराबर y, x plus z बराबर y, x plus z बराबर y। अगर मैं यहाँ पे देखूँ x square plus y z, बिल्कुल लिख दिया x square plus y z, छोड़ो x plus Z बराबर y। अब x की कुछ वैल्यू पुटिंग से कर लेते हैं, x बराबर 1 ले लेते हैं, y z बराबर 1 ले लेते हैं, y बराबर 2 ले लेते हैं। वैल्यू पुट कर दो x square plus y z यानी कि 1 plus 2 divided by x square 1 plus y square 4, तो 1 4 5 और 1 6, 3/6 कितना हो गया 1/2। देखने में अगर ये प्रश्न टफ लग रहा है तो इसका मतलब ये टफ नहीं है। आपको x minus 1/2 x की वैल्यू निकालनी है, उसका हाफ कर देना है। देखो यहाँ से दिया गया 2x square plus 5x plus 1 बराबर 0, तो 2x square plus 1 बराबर हम कह सकते हैं 5x। बोलो क्लियर है? अगर मैं यहाँ से x plus 1/2x निकालना है तो 2x से डिवाइड कर दो, यानी x plus 1/2x बराबर 5/2 यहाँ से हो जाएगा। अब अगर x plus 1/2x बराबर 5/2 है तो हम यहाँ से x minus 1/2x निकाल सकते हैं। ये बराबर a minus B कितना होता है, अंडर रूट में a plus B का होल स्क्वायर यानी 25/4 माइनस 4ab यानी 4 इंटू 1 इंटू 1/2 यानी कि ये 2 हो जाएगा। यानी अंडर रूट में 25/4 माइनस 2 यानी कि अंडर रूट में 17/4, इसका वर्गमूल हो जाएगा रूट 17 बटे का 2। अब अगर ये रूट 17 बटे का 2 है तो इसका आधा रूट 17 बटे का 4 हो जाएगा। A cube plus b cube plus c cube वाले फॉर्मूले में फटाफट वैल्यू रख दो, क्या होता है 3abc यानी कि माइनस 120 Plus a plus b plus c 1 into a plus b plus c का होल स्क्वायर माइनस 1 <laughs> वो भी 1 होगा, minus 3 times of a b plus b c plus c यानी कि माइनस 3 इंटू 22 माइनस का 66 हो जाएगा प्लस का, और प्लस में 5, a cube plus b cube plus c cube की वैल्यू हो गई। तो ये कितना हो गया 67, 67 और ये माइनस 115 यानी माइनस 115 प्लस 67, आप निकाल लो 48 आंसर हो जाएगा। मैंने क्या बताया है कि जब यहाँ पे a दिखे और यहाँ पे माइनस का 2a दिखे तो इधर आके प्लस हो जाएगा, यानी a plus 1 का होल स्क्वायर बन जाएगा। क्यों बन जाएगा, पहले प्रश्न में आपने ध्यान से देखा होगा b square minus 2b b minus 1 का होल स्क्वायर बन जाएगा, और 49 सी स्क्वायर और 56 सी यानी कि 7c minus 2 का होल स्क्वायर बन जाएगा। ठीक है, 7c minus 4 का होल स्क्वायर बन जाएगा। क्यों? क्योंकि 2 चौको 8 7 56 हो जाएगा, 2 1 कम 2 भी हो जाएगा। अब देखो 4 चौको 16, देखो यहाँ पे देखो 4 चौको 16 1 17 1 18, ये वाला 18 कवर हो गया, ये बराबर 0 हो गया। आपको पता है यहाँ से a plus 1 बराबर 0 यानी ए की वैल्यू माइनस 1, यहाँ से b minus 1 0, b की वैल्यू 1, 7c minus 4 बराबर 0, 7c बराबर 4। अब आप वैल्यू पुट कर दो, यहाँ a minus 1 minus b minus 1 plus 7c 4, 4 minus 2 आपका उत्तरम 2। चलो भैया इधर उधर ना लहराओ, प्रश्न को उड़ाओ। X plus 3y this one this one this one दे दिया गया तो x square into x. अब देखो ये क्या निकालना है आपको, x square into x square minus 82 निकालना है। बोलो क्लियर है? यहाँ से यार ये प्रश्न थोड़ा सा मुझे सॉरी गड़बड़ लग रहा है, क्यों? यहाँ पे रूट एक्स कर लेना फिर सही होगा। Root x plus 3 upon root x, यहाँ से हम अगर निकालें तो x plus 9 upon x कितना हो जाएगा, 16 माइनस 6 यानी कि 10 हो जाएगा, नहीं हो जाएगा? क्योंकि अगर हम इसका स्क्वायर करेंगे x मिलेगा, इसका करेंगे 9 बटे एक्स और प्लस 2ab यानी कि plus 2 into root x into 3 by root x यानी कि 6 is equal to 16, तो यहाँ से 6 इधर चला गया, x plus 9 by x की वैल्यू 10 आ गई। हम फिर से एक बार जाते हैं किसके लिए, एक्स स्क्वायर प्लस 81 बटे एक्स स्क्वायर निकाल लें तो ये कितना हो जाएगा, 100 का 10 का स्क्वायर 100, 100 में से 18 घट जाएगा 82। अब देखो अगर मैं यहाँ से एक्स स्क्वायर का क्रॉस मल्टीप्लाई कर दूँ तो ये आ जाएगा एक्स पावर 4 यानी x square into x square और प्लस 81 बराबर 82 एक्स स्क्वायर। बोलो क्लियर है? इसको इधर ले आऊँ तो यहाँ से एक्स स्क्वायर कॉमन आ जाएगा यानी x square into x square minus 82 बराबर 81 इधर चला जाएगा माइनस का 81, यही तो निकालना था। ये प्रश्न मुंहजबानी करें, चलो करते हैं। A plus b plus c दिया गया, a b plus b c plus c है और यहाँ पे इसकी वैल्यू पूछी गई। A cube plus b cube plus c cube minus 3 a b c क्या होता है, a plus b plus c यानी 8 into a plus b plus c का होल स्क्वायर यानी कि 64 माइनस 3 a b c यानी कि 3 इंटू 14 42, 64 में से 42 घटेगा 22, 22 अट्ठे 176 आपका उत्तर। अगला प्रश्न देखते हैं, 2x minus Y बराबर 2, xy बराबर 3/2, आपको निकालना है x cube minus y cube बटे 8। अब देखो x cube minus y cube बटे 8 निकालना है यानी x minus y by 2 आपको पता होना चाहिए, पता होना चाहिए, नहीं पता होना चाहिए, नहीं पता होना चाहिए तो आपको उत्तर नहीं मिलेगा। अब x minus y by 2 निकालेंगे, यहाँ से 2 से गुणा कर देंगे, मल्टीप्लाई, अरे यार डिवाइड कर देंगे तो x minus y by 2 कितना हो जाएगा 1।
अगर x minus y by 2 अगर 1 हो गया तो इसका क्यूब कर दो, यहाँ से मिलेगा x cube minus y cube बटे 8, x cube minus y cube बटे 8 minus 3 into x y into 1 by 2 into x minus 1 by 2 x minus y by 2, ये 1, ये बराबर कितना मिल जाएगा 1, क्योंकि इसका क्यूब क्या है तो a cube minus b cube minus 3 ab into a plus b करा इंटू ए माइनस बी करा, ये आपका इतना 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 हो गया। अब हमें यहाँ से क्या निकालना था, हमें इसकी वैल्यू निकालनी थी, तो ये 3xy by 2 इधर चला जाएगा, यानी कि ये हो जाएगा 1 प्लस 3xy by 2, और xy बराबर 3/2 ऑलरेडी है, तो ये 3/2 इधर 3/2 इधर, यानी 9/4 प्लस 1 है, 9/4 प्लस 1 कितना हो जाएगा 13/4, और 13/4 का आधा निकालना है, क्योंकि यहाँ से हमारा कितना आया है x cube minus y cube बटे 8 बराबर 13/4, क्योंकि ये 9/4 और प्लस 1 13/4, अगर ये 13/4 है तो इसका आधा 13/8 उत्तर। भैया अभी इस प्रश्न को कर लोगे नहीं कर पाओगे। एक्स स्क्वायर प्लस 1 बराबर √3x, यानी x plus 1 by x बराबर √3 x cube plus 1 upon x cube निकालना है, निकाल लेना। इसको सरलीकृत करना है, इसको तो मैं ही करूंगा, ठीक है। If a is greater than 1 x या जो भी दिया गया, अभी पहले इस प्रश्न को देखो। देखो ए प्लस एक्स इंटू, अगर जो जो कॉमन आ रहा है, अगर नहीं कॉमन लिया तो समझ लेना कि आपका कल्याण हो गया। ए प्लस एक्स इंटू इसमें क्या कॉमन आ रहा है एक्स स्क्वायर, क्या बचेगा ए माइनस एक्स, बोलो क्लियर है। कूड़े ये दिख रहा है आपका a square minus a x plus x square, बोलो क्लियर है। डिवाइडेड बाई क्या है a cube plus x cube, a cube plus x cube into इसमें क्या कॉमन आ रहा है x square into a square plus x square. अब इतने पे रुक जाओ, पहले इतने को पहले शॉर्टकट कर लेते हैं। देखो a plus x into a square minus, मतलब a plus b a square minus a b plus b square, ये a cube plus b cube होता है, ये कट गया, बोलो क्लियर है। ये एक्स नहीं है मल्टीप्लाई है, ठीक है। एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट गया, बोलो क्लियर है। अब आप आते हैं अगले प्रश्न पे, ये पूरा कट चुका है, ठीक है। पलट के गुणा कर लो, a power 4 minus x power 4, यानी ए स्क्वायर का स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर का स्क्वायर, यानी ये बनेगा a square minus x square into a square plus x square. लिख इस वजह रहा हूँ ताकि आपको समझ में आए, ठीक है, ये ना समझना कि समझ नहीं आया। ये कितना लिखा है ए माइनस एक्स का होल स्क्वायर और ब्रैकेट में ए माइनस एक्स भी है। कुछ कट पिट रहा है, आपने कहा बिल्कुल कट रहा है, मैंने कहा क्या है मजे से ज़िंदगी कट रही। ए माइनस एक्स से ये a square minus x square का ए माइनस एक्स कट जाएगा, बचेगा ए प्लस एक्स। आपका आंसर आया ए प्लस एक्स, ये माइनस एक्स से ए माइनस एक्स का ये कट जाएगा, यानी आपका उत्तर आया ए प्लस एक्स ऊपर ए माइनस एक्स नीचे, यानी a plus x upon a minus x. This प्रश्नम ददाती सियाती, मतलब इस प्रश्न को देखो, अंग्रेजी बोल रहा हूँ दोस्तों। यहाँ से 27 x cube plus 1 upon 8 x cube निकालना है, यानी 3x plus 1 upon 2x पता होना चाहिए, होना चाहिए नहीं होना चाहिए? आपने कहा बिल्कुल। 2x को 3x बनाने के लिए 3/2 से मल्टीप्लाई करेंगे, 3/2 से मल्टीप्लाई करेंगे, तब तक उससे पहले 1 को इधर भेज देंगे, यानी -1 हो जाएगा। 3/2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा 3x plus 1 upon 2x बराबर -3/2, ये आपका आंसर आ जाएगा इसकी वैल्यू। अब आपको इसका क्या निकालना था, इसका कुछ नहीं निकालना था। यहाँ से 3x plus 1 by 2x अगर पता हो तो 27x cube plus 1 upon 8 x cube कितना हो जाएगा, अगर ये m हो तो इसका हो जाएगा m³ यानी कि -27/8 और -3 into 3x into 1/2x यानी कि 9/2 into 3x plus 1/2x यानी कि -3/2 और का, तो ये हो जाएगा प्लस का 27/4, 27 -27/8 और प्लस का 27/4 यानी 27/8 पॉजिटिव का हो जाएगा। अब 27/8 का क्यूब रूट निकालना है यानी 3/2। कैलकुलेशन देखते रहना ध्यान से, नहीं तो ऐसे दिमाग से फट करके मैं निकल जाऊंगा, बाद में पकड़ में नहीं आऊंगा। मेरे साथ इतने प्रश्न करने के बाद अगर आपको ये वाला प्रश्न मुझबानी नहीं होता तो आप गधे हो। देखो x cube plus y cube plus z cube बराबर कितना होता है 3xyz, यानी कि 3xyz हमने लिख लिया, plus x plus y plus z यानी कि 4 प्लस कितना हो गया। आप पहले देखो x cube plus Y, ऐसे देखो x cube plus y cube plus z cube बराबर 3xyz हमने पकड़ लिया, 3xyz plus x plus y z यानी 4 into x plus y plus z का होल स्क्वायर 16 माइनस 3 टाइम्स ऑफ यानी कि 4 इधर था और 16 माइनस 3 13, 13 और 4 52 यानी कि 3xyz plus 52 बराबर आपको कितना दिया गया 34। 3xyz plus 52 बराबर 34, 3xyz plus 52 बराबर 34 दिया गया। अब आप यहाँ से देख ले, यहाँ से 52 है, 52 इधर जाएगा -18, 3xyz -18 तो 6xyz की वैल्यू पूछी गई। ये प्रश्न देख रहे हो, इसने खाया होगा मेरा 15-20 मिनट। क्यों? क्योंकि ये प्रश्न ही गलत था। मैंने 3 डेटा के साथ y पे ट्राई किया, लास्ट में मुझे अंततः पता चला कि y की जो ये y बराबर लिखा है, ये y बराबर √2/3 होना चाहिए, तब ये आंसर आएगा। ठीक है, तो अब चलो सॉल्व करते हैं। x बराबर √2 प्लस 1 दिया गया है, यहाँ से हम कह सकते हैं कि x minus 1 is equal to √2 हो गया, इतना ध्यान रखना। ठीक है, अब यहाँ से x minus 2y minus 1 की वैल्यू सबसे पहले निकाल लेते हैं। तो x minus 1 तो ऑलरेडी √2 है, यानी हम कह सकते हैं इसकी वैल्यू हो गई √2 माइनस 2y यानी कि 2 √2/3, यानी √2 माइनस 2 √2/3 यानी कि इसकी वैल्यू हो गई 3 √2 माइनस 2 √2/3 यानी √2/3 इसकी वैल्यू हो गई, यानी इसके जगह पे हम लिख सकते हैं √2/3। ठीक है, अब इसमें आते हैं, इसको अगर हम देखें तो आप देख पा रहे होंगे x square minus 2x plus 1, ये किसका स्क्वायर बनेगा, x minus 1 का होल स्क्वायर, यानी हमारा प्रश्न क्या बन रहा है अब √2/3 इंटू x minus 1 का होल स्क्वायर। x minus 1 अभी देखा √2, इसको इसको और इसको ले लेंगे तो x minus 1 का होल स्क्वायर यानी कि √2 का स्क्वायर 2 प्लस 4y square, आपको पता है y बराबर √2/3 है तो 4y square यानी कि 4 गुणे √2/3 का स्क्वायर यानी 8/9। अब जो बचा कौन सा बचा, 2xy और माइनस 2y, इसमें 2y common ले लो, 2y यानी कि 2 √2/3 कॉमन आ जाएगा, into x minus 1 की वैल्यू √2। यही सॉल्व कर लेना है, आपका आंसर आ जाएगा। तो यहाँ से अगर हम सॉल्व करें, ये √2/3 लिखा हुआ है, ये 9 दूनी 18 8 26/9 लिखा हुआ है, और प्लस 2 गुणे √2 गुणे √2 यानी 4/3 लिखा हुआ है। 4/3 को साथ में ही 12/9 लिख लो, 3 से आंसर में गुणा कर दो। ये क्या है, 38/9 इधर हो गया इंटू √2/3 हो गया, 38 √2 ऊपर हो गया और 9 3 27 नीचे हो गया, यानी आपका आंसर कितना हो गया 38 √2/27। समझ आ गया। देखिएगा यहाँ पे आपको 1 ये प्रश्न को सही कर लेना, 1 upon x square plus 1 upon y square निकालना है। जब आपको दिया गया x power 4 plus y power 4 plus इतना x square plus y square minus x y. देखो आपको पता होना चाहिए a power 4 plus b power 4 plus a square b square के दो फैक्टर होते हैं या इसके दो फैक्टर होते हैं। एक तो होता है x square plus y square plus x y और दूसरा फैक्टर होता है x square plus y square minus x y. इसके दोनों फैक्टर्स का प्रोडक्ट 21 है। हमने कहा इसकी वैल्यू 7 है तो इसकी वैल्यू 3 हो जाएगी। हमें पता है इसकी वैल्यू 7 है, इसकी वैल्यू 3, दोनों को जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा 2 times of x square plus y square बराबर 10, यानी x square plus y square बराबर 5। और अगर मैं दोनों को घटा दूं, यानी इसमें से इसको घटाऊं तो यहाँ से 2xy बराबर माइनस का 4 आ जाएगा, यानी xy बराबर माइनस का 2 आ जाएगा। बोलो क्लियर है। तो यहाँ से अगर मैं सॉल्व करूँ तो ये हो जाएगा ऊपर x square plus y square यानी कि 5 बटे एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर। अगर एक्स वाई बराबर 2 है तो एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर कितना हो जाएगा 4, यानी आपका उत्तर कितना हो जाएगा 5/4। माइनस वाई 7/9 है, 1 upon x minus 1 upon y इतना दिया गया, 10 सही 1/2, तो x cube minus y cube निकालना है। देखो x cube minus y cube का फॉर्मूला क्या होता है, एक्स माइनस वाई का whole cube plus 3xy into x minus y, ये फॉर्मूला होता है। हमारा कैसे निकलेगा, x minus Y तो पता है 7/9 का क्यूब यानी 343/729 हो जाएगा, प्लस 3xy, 3xy हमें नहीं पता है, x minus Y पता है हमें, यानी 3 इंटू 7/9 यानी 21/9 इधर हो गया। अब अगर xy निकाल के इसमें वैल्यू पुट कर दे तो आंसर आ जाएगा। यहाँ पे अगर हम सॉल्व करेंगे तो y minus x upon x y लिखा तो हम माइनस कॉमन ले ले रहे हैं, यानी माइनस एक्स माइनस वाई बटे एक्स वाई, ये बराबर कितना हो गया 2 दम में 20 1 21/2। एक्स माइनस वाई की वैल्यू 7/9 यानी कि माइनस का 7/9 इधर आ गया, 7 से 1 कटा 3 हो गया, ठीक है, यानी यहाँ से हमारा एक्स वाई बराबर हो गया माइनस का 2/27। हमने यहाँ पे रख देना है माइनस का 2/27, बस आपका आंसर आ जाएगा। 343 माइनस ये कितना हो गया 42 ये बचा 729। यहाँ पे 9 3 से गुणा कर लेंगे तो यहाँ भी 729 हो जाएगा, तो 729 के लिए 3 से गुणा कर लो, यानी आपका है 343 माइनस 126 बटे 729, यानी आपका उत्तर कितना हो गया 217 बटे 729। क्लियर। आपको क्या दिया गया, x square plus 9y square x y दिया गया। देखो मेरे भाई x plus 3y अगर मैं निकालने को कहूँ तो x plus 3y का क्या हो जाएगा, अंडर रूट में x plus 3y का होल स्क्वायर, यानी ये हो जाएगा x square plus 9y square जिसकी वैल्यू दी गई 40 प्लस 2 into x into 3y यानी कि 6xy जिसकी वैल्यू हो जाएगी 24, 40 24 64 का वर्गमूल 8। प्लस क्यों लिया, क्योंकि xy दोनों पॉजिटिव, तो x plus 3y आ गया 8। अब अगर x plus 3y 8 है तो x cube plus 27y cube, इसका क्यूब कर दो, तो इसका क्यूब करोगे तो मिलेगा x cube plus 27y cube, x cube plus 27y cube plus 3ab यानी कि 3 इंटू एक्स इंटू 3y यानी 9xy into x plus 3y यानी कि 8, ये बराबर कितना हो जाएगा 512। आपको xy बराबर 4 दिया गया यानी 9 गुणे 4 गुणे 8, इसको इधर भेज दो, 9 को चौको 36, 36 अट्ठे 288, इसमें से घटा देना तो 512 माइनस 288 224 आपका आंसर। देखो ऐसे प्रश्न जब आए तो x cube से डिवाइड कर देना, x cube से डिवाइड करोगे तो मिलेगा 8x cube minus 1 upon x cube plus 5 और नीचे मिलेगा 8x cube minus 1 upon x cube minus 25। अब 8x cube minus 1 upon x cube निकालने के लिए 2x minus 1 by x पता होना चाहिए, जो कि पता है, तो इसका क्यूब करोगे तो ये मिलेगा 8x cube minus 1 upon x cube minus 3ab into यानी कि minus 6 into a minus b 7 बराबर 7 का क्यूब 343, 343 में 42 जुड़ेगा यानी कि 385 हो जाएगा, यानी लिखा 385 प्लस 5 390 बटे 385 माइनस ये 360, ये कटा ये कटा, 3 से काट दोगे 13, 3 से कटेगा 12, आपका उत्तर 13/12। क्लियर। ऐसे प्रश्न कई बार कंफ्यूजिंग होता है कि आपको दिया गया a, यहाँ पे a plus 1, तो दोनों पक्षों में a जोड़ दो ना, तो a plus 1 इधर हो जाएगा, plus 1 upon a plus 1 is equal to 4। अब तो कुछ नहीं दिक्कत है। अब आपको लिखा है k plus 1 by k बराबर 4, तो k cube plus 1 upon k cube कितना होगा, तो 4 का क्यूब माइनस 3 गुणे 4 आपका हो जाएगा। जब ऐसा प्रश्न है तब क्या करना है, आपको कहना है टेंशन नहीं लेना है, बस 2x minus 1 by x बराबर 3, x is greater than 0 यहाँ पे कर लेना, तो आपको निकालना है इसकी वैल्यू। अब यहाँ पे देखो अगर मैं क्या काम करूँ, अगर मैं सॉरी हाँ अब देखो अगर मैं यहाँ पे क्या काम करूँ, यहाँ पे मैं x cube common ले लूँ तो बचेगा 8 x cube minus 25, ठीक है, और माइनस 1 अपॉन एक्स क्यूब, ये तो बचेगा। यानी हमें 8x cube this one this one this one की वैल्यू निकालनी, कोई बात नहीं। अगर मैं इसका क्यूब करूं तो हमें क्या मिलेगा, 8x cube minus 1 upon x cube minus 3ab यानी कि -6 इंटू ए माइनस बी का कितनी वैल्यू है 3, ये बराबर हो जाएगा 27, 27 18 45, यानी इसकी वैल्यू हो गई 45। अब इसको आपको थोड़ा सा और सॉल्व करना है। यहाँ से आपका हो जाएगा, अगर हर बराबर करेंगे तो ये 8x power 6 minus 1 बराबर 45x cube. बोलो क्लियर है? 8x power 6 minus 1 45x cube हो गया, 45x cube minus 25x cube यानी 20x cube आपका उत्तर हो जाएगा। X minus 1 by x root 2 है, अगर हम x से ऊपर नीचे मल्टीपल डिवाइड कर दें तो ये बचेगा x cube minus 1 upon x cube, नीचे बचेगा x minus 1 by x। ऐसा प्रश्न मैंने करवा रखा है। अगर x minus 1 by x root 2 है तो x cube minus 1 upon x cube root 2 का क्यूब प्लस 3 इंटू रूट 2 यानी कि 2 रूट 2 प्लस 3 रूट 2 5 2 रूट 5 रूट 2 और बटे में रूट 2 रूट 2 रूट 2 कट जाएगा। कह दो ऐसा प्रश्न अभी नहीं करवाया, यहाँ से सेम प्रश्न हमने करवाया है x cube plus y cube. यहाँ से हमारा x cube plus y cube क्या होता है, एक्स प्लस वाई यानी 5/6 का होल क्यूब, यानी x cube plus y cube क्या होता है, एक्स प्लस वाई का whole cube minus 3xy into x plus y, ये तो होता है। यहाँ से हमें एक्स वाई अगर पता चल जाए तो आपकी वैल्यू निकल जाएगी। यहाँ पे अगर हर बराबर करोगे तो एक्स प्लस वाई यानी 5/6 इंटू 1 अपॉन एक्स वाई बराबर 2 7 14 1 15/2 दिया गया। यहाँ से 2 से कटे गए 3, 5 से कटे गए 3, यानी हमारा यहाँ से एक्स वाई बराबर कितना हो जाएगा 3xy बराबर, अरे 9xy बराबर 1 यानी 3xy 9xy बराबर 1 यानी एक्स वाई बराबर वो 1/9। तो यहाँ पे वैल्यू पुट कर दोगे यानी 5/6 का क्यूब 125/216 माइनस 3xy यानी कि 3/9, 3/9 और गुणे 5/6 यानी कि 15/54, 4 से गुणा कर दो तो 4 इधर 216 इधर, 125 में से 60 घटेगा 65/216 उत्तर। इसकी वैल्यू निकालनी है, कैसे निकलेगी, सेम सेम फिर से x से डिवाइड कर दो तो यहाँ पे बचेगा एक्स क्यूब माइनस 27 बटे एक्स क्यूब, नीचे बचेगा एक्स स्क्वायर का एक्स हो जाएगा माइनस 3 बाई एक्स प्लस 4। अब x minus 3 by x यहाँ से देखो x minus 3 by x कितना है, <laughs> x minus 3 by x कितना हो जाएगा, x minus 3 by x बराबर 4 है, क्योंकि इसको इधर करके x से डिवाइड करना। तो ये लिखा है x minus 3 by x अगर 4 हो तो एक्स क्यूब माइनस 27 एक्स क्यूब कितना हो जाएगा, 4 का क्यूब 64 plus 3 into 3 9 into x minus 3 by x यानी कि 4 बटे में ऐसे x minus 3 by x 4 plus 4 तो 64 36 100 बटे 8, 100 बटे 8 को क्या लिख सकते हैं 25/2, आपका उत्तर हो जाएगा 25/2। थोड़ा स्पीड पकड़ चुकी है अब अपनी गाड़ी। देखो 16x square plus y square बराबर इतना दिया गया। अब अगर 16x square plus y square इतना दिया गया और एक्स वाई बराबर इतना दिया गया तो हम यहाँ से निकाल सकते हैं 4x plus Y, क्यों? क्योंकि 4x plus Y को क्या लिख सकते हैं अंडर रूट में, अंडर रूट में 4x plus Y का होल स्क्वायर यानी 16x square plus y square यानी 65/36 और प्लस 2 इंटू 4x into y यानी कि 8xy। अगर एक्स वाई बराबर 1/18 है तो 8xy कितना हो जाएगा 8/18, यानी कि इसको लिख सकते हैं 16/36।
65 16 81, 81/36 यानी 9/4 इसकी वैल्यू हो गई। अब अगर 4x plus Y की वैल्यू 9/4 है तो यहाँ से 64x cube plus y cube की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 4x plus Y का होल क्यूब यानी कि 729/64 और माइनस 3 इंटू 4x into Y यानी कि 12 इंटू एक्स वाई और इंटू 4x plus Y यानी 9/4। एक्स वाई की वैल्यू यहाँ पे रखिए, आप वैल्यू रखोगे आपका आंसर आ जाएगा। Root x minus 1 upon root x दिया गया तो यहाँ से x plus 1 by x कितना हो जाएगा, रूट 14 का स्क्वायर प्लस 2 यानी कि 16। अब अगर x square plus 1 upon x square निकालना है तो 16 का स्क्वायर माइनस 2 यानी कि 254 बचेगा। 254 का वर्गमूल 16 से जस्ट छोटा होगा, यहाँ पे 16 से जस्ट छोटा एक ही ऑप्शन था, बात खत्म। ऐसे प्रश्नों को कैसे करते हैं, मैंने बताया आपको कि x plus Y का होल क्यूब लिखा, ये 3 times of x minus y का होल क्यूब लिखा, यानी a cube plus b cube. A cube plus b cube का फॉर्मूला होता है ए प्लस बी यानी कि x plus Y और plus 3 times of x minus y यानी कि 3x minus 3y, ये हो गया a plus b into a square यानी कि x plus Y का होल स्क्वायर, तो ये हो जाएगा x square plus y square plus 2xy plus b square यानी कि 3 times of x minus y का होल स्क्वायर यानी 9x square plus 9y square minus 18xy और माइनस ए बी यानी कि minus x plus y into 3 into x minus y यानी कि माइनस 3x square और प्लस 3y square, यही बचेगा। हमने पूरा पूरा फॉर्मूले खोल दिया। अब देखो जो x का गुणांक है ब्रैकेट के अंदर वो a है, तो यहाँ पे देखो 4 यानी a बराबर 4 मिल गया। बोलो क्लियर है। X square का गुणांक b है तो 1 9 10 में से 3 जाएगा 7 यानी कि b बराबर 7 मिल गया। X y का गुणांक c है, एक्स वाई 2xy इधर 18xy इधर यानी कि c बराबर -16 मिल जाएगा। और वाई स्क्वायर देखो तो 9 3 12 1 13। अब आपको निकालना था 2a plus b plus c, 2a plus b plus c यानी कि 8 b 7 15 और प्लस सी यानी -16, 15 माइनस 16 -1। देख के घबराए तो नहीं। देखो 6x plus 3 को हम 3 इंटू 2x plus 1 लिख सकते हैं और बाकी सबको ऐसे लिख दो x plus 4 2x plus 5। बोलो क्लियर है। अब आपको एक फॉर्मूला तो दिख गया होगा ना, a cube plus b cube plus c cube बराबर 3abc। अगर a cube plus b cube plus c cube बराबर 3abc तो a plus b plus c बराबर 0 यानी ये प्लस ये प्लस ये बराबर 0। तो यहाँ से हमारा कितना हो जाएगा 2 1 3 2 5 x बराबर 5 4 9 1 10, सॉरी कितना हो गया <laughs> कितना हो गया, ये हो गया 2x plus 1, हाँ ये कितना हो गया 2x और ये 3x और ये तो 5x, 5x ये हो गया 5 4 9 1 10, 5x plus 10 बराबर 0 यानी 5x बराबर -10, x बराबर -2। तो वो 3x into 3x minus 8 y into y plus 1 4z square minus 2z plus this one this one this one दिया गया तो आपको निकालना। देखो एक चीज़ आपने ध्यान देनी है, 3x into 3x, 3x का स्क्वायर और माइनस 24x, minus 24x को अगर माइनस 2ab तोड़ेंगे तो माइनस 2 इंटू ए की वैल्यू तो 3x है तो 6x हो जाएगा, 24 बनाना है यानी 4, यानी हम इसको 3x minus 4 का होल स्क्वायर अगर बनाने जाएँ तो यहाँ का 16 तो गायब हो गया, गायब हो गया नहीं गायब हो गया, आपने कहा 16 तो यहाँ यूज हो गया, plus y square plus y, y square plus y, y square plus y अगर लिखा तो हम इसको y plus half का स्क्वायर बना सकते हैं। आपने कहा बिल्कुल बना सकते हैं, क्योंकि देखो y square plus 2 into y into 1/2 तो ये y बचेगा, यानी कि 1/4 यहाँ से और निकल चुका, बचा है 1/4। और यहाँ पे सिमिलरली 2z minus 1/2 का होल स्क्वायर बना लेते हैं, तो ये हो जाएगा 4z square minus 2z और प्लस 1/4 जो बचा था तीनों यूज हो गया, ये खत्म हो गया, ये बराबर 0 हो गया। ये कैसे दिमाग में आएगा, ये जो आपको ध्यान रखना है कि ये जो इंटीजर दिया गया है वो पूरा पूरा इसमें यूज होगा, बस आपको ये ध्यान रखना है कि किसका स्क्वायर बनेगा। अब मुझे 3x square minus 24x दिखा तो मुझे देख पता है कि 2 इंटू 3x तो ए हो गया, यानी 2 इंटू ए। अब 2 a into a into b बराबर 24x बनना चाहिए, क्योंकि b की वैल्यू यहाँ से आ जाएगी 4। तो इसी प्रकार अब अगर इन सबका स्क्वायर 0 के बराबर, अलग अलग 0 के बराबर, यानी 3x बराबर यहाँ से 4 हो गया, y is equal to minus half हो गया और 2z is equal to half हो गया। तो देखो y plus 2z तो खत्म हो गया, 3x बराबर 4 तो 6x बराबर 8 आपका उत्तर हो गया। ये भी देख लो, सुंदर सा प्रश्न है। X power 8 minus 34 इतना इतना है और x power 6 plus 1 upon x power 6 निकाल। अगर मैं x power 8 plus 1 बराबर पूछूँ तो आप कहेंगे 34 x power 4 हो गया, ठीक है। अगर मैं x power 4 से डिवाइड कर दूँ तो आपका x power 4 plus 1 upon x power 4 बराबर 34 आ जाएगा। यहाँ से मैं कह सकता हूँ x square plus 1 upon x square under root में 34 प्लस 2 यानी कि अंडर रूट 36, यानी इसकी वैल्यू 6 हो जाएगी। अब अगर x square plus 1 upon x square 6 है तो हम इसको कह सकते हैं k plus 1 by k बराबर 6, तो k cube plus 1 upon k cube पूछा गया, जो कि हो जाएगा 6 का क्यूब 216 माइनस 3 गुणे 6 18, 216 माइनस 18 198 हो जाएगा। बोलो क्लियर है? तो मैंने क्या कहा था कि ज्योमेट्री एक बार करवाना शुरू करूंगा तो वो ख़त्म कर दूंगा, algebra करवाना शुरू करूंगा तो algebra ख़त्म कर दूंगा। माना थोड़े प्रश्न ज़्यादा हो गए, लेकिन आपने देखा भी होगा कि आपकी स्पीड भी इंक्रीज हो गई, आपका कॉन्फिडेंस भी इंक्रीज हो गया। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, love you all, all the very best for you all coming jobs, Vande Mataram, जय हिंद। यहाँ पर कहीं पे जो लोगो दिख रहा है चैनल का, उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब भी कर लें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें।